नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका मेरे चैनल Optimum Health and Lifestyle में दोस्तों जब भी Muscle Building Supplements की बात होती है तो हमें हमेशा लगता है कि Imported Supplements ही हमारे Physique बना सकते हैं और हमारे Indian Ayurveda में कोई दम नहीं है तो आज इस वीडियो में मैं आपकी उन विचारों को पूरी तरह से बदल देने वाला हूँ आज मैं आपको Best Ayurvedic Supplements जो की Muscle Building में हल्प करते हैं उनके बार मैं बताऊंगा With Scientific Explanation ताकि आपको पता चल सके कि वो आपके Muscle Mass को Increase करने में कैसे आपकी हल्प करेंगे अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जरूर सब्सक्राइब करें नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी क्लिक करें ताकि आप तक और भी ज़्यादा useful information आती रहे तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तो जो पहला सप्लिमेंट है उसका नाम है गोक्षुरा गोक्षुरा को साइंटिफिक नेम में टुरूबिलस टरिस्टरिस भी कहते हैं यह एक ड्राय क्लाइमेट में पाई जाने वाली हर्ब है इसके अंदर बहुत सारे नेचर स्टिरोटाइप कंपोनेट्स होते हैं जैसे की टेरिस्टरोसिंस, हेकोजनेन, डेसोजनेन जो कि हमारे बॉड़ी में टेस्टोस्टरन जो की मेल हर्मोना उसके लेवल को इंक्रीज करते हैं और जब बॉड़ी में टेस्टोस्टरन का लेवल इंक्रीज होता है तो इन रिटरन जब आप एक्सिसाइज करते हैं तो आपका मसल मास भी इंक्रीज होता है जिसका result यह होता है कि आपको naturally अपने energy जो होती है उसके अंदर बहुत ज़्यदा boost फिल होगा आप ज़्यदा energy फिल कर पाएंगे अपने अंदर day-to-day work में Second हमारा mass building supplement है अश्वगंदा अश्वगंदा का scientific name होता है विथानिय सॉमनिफेरा अश्वगंदा एक बहुत ही अच्छा adapter जैना यानि इसके अंदर बहुत सारे ऐसे component होते हैं जो की stress hormone cortisol को reduce करते हैं साथ ही साथ body के testosterone को level को भी improve करते हैं जिसकी वेज़े से आप ज़्यादा muscles अपने बना पाते हैं अश्वगंदा पर बहुत सारे clinical studies भी हो चुके हैं और इसे बहुत ही ज़्यादा एक potent Indian Ayurvedic herb माना गया है muscle mass को और overall body की condition को improve करने के लिए हमारा तीसा supplement है सफेध मूसली सफेध मूसली के अंदर saponins नाम का chemical होता है और ये chemical हमारा male hormone testosterone से बहुत ज़्यादा मिलता जुलता होता है जब कोई भी व्यक्ति सफेध मूसली को लेता है तो उसकी body के अंदर naturally जो testosterone level होता है वो increase होता है और सफेध मूसली को Indian Ayurveda में बहुत ही अच्छी हर्प माना गया अगर कोई chronic fatigue यानि के day to day general weakness से सफर करता है किसी को sexual dysfunction का issue है या कोई भी व्यक्ति जो बहुत ज़्यादा ठकववा फील करता है सफेध मूसली हमारी पूरी body को nourish करता है हमारी muscle strength को increase करता है और जो tissue formation होती यानि कि आपके muscle building होती है उसको promote करता है and हमारा last supplement है वो है शतावरी शतावरी हमारी body में stimulate करता है ज्यादा blood formation को यानि कि खून ज्यादा बनाने में हमारी help करता है जो in return हमारे red blood cells होते हैं उनको increase करता है जिस वज़े से आप ज्यादा red blood cells के अंदर oxygen जा पाती हैं जिस वज़े से आप और ज्यादा energy feel कर पाते हैं और शतावरी के अंदर बहुत ही ज्यादा potent antioxidants होते हैं जो कि आपके muscle tissue damage जो होता है उसको prevent करते हैं उनको होने नहीं देते तो दोस्तो यह चार supplement हैं जो आप यूज करके देखिए अगर muscle building आपका aim है हमें हमेशा लगता है कि कोई भी supplement जो बहार से scientifically बनाया गया या import हुआ है वो ही सबसे अच्छा होगा और हम अपनी Indian Ayurveda को अतनी तवज़ों नहीं देते जितनी की उसे दी जानी चाहिए आपको एक बात का ध्यान देना होगा दोस्तो supplement supplement होता है वो कभी भी exercise या diet की जगह नहीं ले सकता है अगर आपकी diet और exercise अच्छी चल रही है तो यह supplement से अगर आप साथ मिलेंगे तो यह आपको ऊपर के level पर आपने body को next level पर ले जानने पर muscle building में बहुत ज्यादा help करें अगर आप की कोई भी questions है तो आप मेरे से comment box में उसे पूछ चकते हैं hope यह वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे like करें अपने दोस्तों के शेर करें और मेरे चैनल को subscribe करना तो बिलकुल ना भूलें ताकि आप तक और ज्यादा interactive and useful information आती रहें so till next time this is Raj signing off take care bye bye